नमस्कार, इन खबर में आप सभी का स्वागत है। आगरा की बाह विधानसभा में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जनसभा को संबोधित करने पहुंचे थे। मंच पर उस समय अजीबोगरीब सा माहौल हो गया जब पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव और पूर्व केंद्रीय मंत्री रामजी लाल सुमन ने जिला अध्यक्ष जितेंद्र वर्मा पर मंच पर तमाचा दिखा दिया। यह देखकर पूर्व CM अखिलेश यादव भी अपनी हंसी नहीं रोक पाए। दरअसल अखिलेश यादव आगरा की बाहर सीट पर प्रचार करने पहुंचे थे। यहाँ रामजी सुमन मंच से जनता को संबोधित कर रहे थे। इस वक्त अखिलेश यादव और जिला अध्यक्ष जितेंद्र वर्मा आपस में बातचीत कर रहे थे। यह बात रामजी लाल को पसंद नहीं आई। उन्होंने दो बार जिला अध्यक्ष को अपने भाषण के बीच में इशारा करके बात करने से मना किया, लेकिन जब जितेंद्र वर्मा ने अखिलेश से बात करना बंद नहीं किया तो रामजी लाल माइक छोड़कर जिला अध्यक्ष के पास आए और तमाशा दिखा दिया। रामजी लाल के तमाशा हटाने के बाद जिला अध्यक्ष और राष्ट्रीय अध्यक्ष की हंसी छूट गई और दोनों जोर जोर से हंसने लगे। इसके बाद दोनों ने बातचीत भी करना बंद कर दिया। इसके बाद अखिलेश यादव ने सभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी पर जमकर हमला बोला तो साथ ही CM योगी को भी निशाने पर रखा। अखिलेश ने किसानों के साथ युवाओं को भी रिझाने के लिए वादों के तीर खूब चलाए। अखिलेश यादव ने कहा कि सत्ता में आए तो UP में आलू की प्रोसेसिंग यूनिट लगाएं। अखिलेश यादव इतने पर नहीं रुके। समाचार एजेंसी एएनआई के मुताबिक उन्होंने यह भी कहा कि यदि जरूरत पड़ी तो हम वोडका प्लांट भी लगवाएंगे। तो ऐसी ही खबरों पर रहेगी हमारी नजर। आप देखते रहिए इन खबर।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।